Dear students, आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है। आज के इस वीडियो लेसन में आपको बताने वाला हूं मैं Diary Writing पर बेस्ड कुछ वैल्यूएबल टिप्स जिनकी मदद से आप जो है Diary Writing बहुत अच्छे से कर सकते हैं। ये राइटिंग स्किल पर बेस्ड हमारा थर्ड वीडियो है। इस पर बेस्ड ऑलरेडी दो वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूं, वो अगर आपने नहीं देखे तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका link दिया हुआ है, मैं चाहता हूं उन वीडियो को आप जरूर देखें। थर्ड डे के सेशन में आपको बताऊंगा मैं कि किस तरीके से आपको Diary Writing करना है। दूसरी बात, Diary Writing हमारी रूटीन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और अगर अभी तक आप diary नहीं लिखते हैं तो मैं इंसिस्ट करूंगा आप लोगों को कि आज से बिल्कुल आप जो है diary लिखना स्टार्ट कर दें। मैं कुछ आपको टिप्स, ऐसे कुछ ट्रिक्स बताऊंगा, कुछ ऐसे टिप्स दूंगा जिनकी मदद से आप आज से ही diary लिखना स्टार्ट कर देंगे। आपको इंग्लिश का जो फियर है वो अपने दिमाग से निकाल कर फेंक देना है और आज से ही आपको लिखने की शुरुआत करनी है स्टूडेंट्स। सो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's start the video. So students, यहां बोर्ड पर आप देखिए, ये हमारा writing skill video lesson third है, जिसमें मैं आपको Diary Writing जो है वो आज बताने वाला हूं बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से। तो पहले तो हम लोग Diary Writing लिखने से पहले इसका एक पेज तैयार कर लेते हैं। देखो, ये आपकी कॉपी है, that's your copy. ये हम लोगों ने हमारी कॉपी तैयार कर ली है, ठीक है, that's okay. और आप चाहे तो इतनी स्पेस में यहां पर आप अपना रफ वर्क जो है वो कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा रफ वर्क में कैसे करना रहता है ना। अब देखो, आपको जो भी क्वेश्चंस दिया हो, अगर आपको एग्जाम में, क्योंकि ये क्वेश्चन Diary Writing एग्जाम में भी आता है, एग्जाम में आप कहीं पर घूमने के लिए गए हैं, आपका दिन भर का अनुभव कैसा रहा वहां उसके बारे में बताइए। जैसे रेड फोर्ट को आपने विजिट किया, ताजमहल आप घूमने के लिए गए, तो दिन भर सुबह से लेकर शाम तक जो जो आपकी रूटीन रही है वो सारी रूटीन आपको लिखनी होती है। और याद रखिएगा भैया, Diary Writing जो होती है सबसे सिंपल टेंस में होती है, वो है सिंपल पास्ट टेंस, जिसमें वो आपकी सेकंड फॉर्म लगाकर आपको लिखना होता है, राइट। तो पहला रूल Diary Writing का ये रखना है आपको कि आपको सिंपल पास्ट टेंस का यूज करना है Diary Writing में। और आज ही इस वीडियो को देखने के बाद आपने दिन भर क्या किया, आज आप खुद भी लिख कर देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। देखो, राइटिंग स्किल अगर इंप्रूव करना है तो लिखने की शुरुआत करनी पड़ेगी। मैं अपने स्पीकिंग के वीडियो में अक्सर आपसे कहता था कि बोलने के लिए बोलना पड़ेगा, बोलना सीखने के लिए बोलना पड़ेगा, उसी तरीके से लिखना सीखने के लिए, राइटिंग स्किल को इंप्रूव करने के लिए लिखना पड़ेगा। और मेरा मानना है Diary Writing सबसे इजी जॉब है जो हर स्टूडेंट कर सकता है। तो आपको सिंपल पास्ट टेंस जो है, जो कि सब्जेक्ट V2 plus object का यूज करके सेंटेंसेस को बनाना है। दूसरा, आपको DDT pattern को फॉलो करना है। अब ये DDT क्या है भैया? तो D का मतलब होता है डेट, ये D का मतलब हो गया डे, और इस T का मतलब हो गया टाइम। तो आपको डेट, डे और टाइम जो है आपके पेज के लेफ्ट साइड पर लिखना है। ये आपकी diary का पेज है, राइट। और ये रफ वर्क अगर आप नहीं भी चाहें, नहीं भी करें, मैं आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पर ये किया है। आपको एग्जाम में या फिर अपनी जो Daily Diary है उसमें आपको इस तरीके का वर्क नहीं करना है। दूसरी चीज, अगर अभी तक आपने diary नहीं बनाई है तो मैं इंसिस्ट करूंगा आपको आप diary बनाएं।
diary जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जब आप साल भर अपनी diary को लिखते हैं, साल भर नहीं तो एटलीस्ट अगर आपने 365 दिन में से 100 दिन भी अगर diary आपने लिखी है तो जब आप 4 साल बाद या 5 साल बाद उस diary को पढ़ेंगे तो आपको पढ़कर बहुत ज़्यादा हंसी भी आएगी और आप उन पलों को दोबारा जी पाएंगे जो आपने उस टाइम पर जिए थे। इसलिए Diary Writing बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मैंने भी करीब 2 से 3 diary में लिख चुका हूँ। आज से 10 साल पहले जब मैंने स्टार्ट किया था Diary Writing लिखना, तो उस टाइम पर जो चीज़ें मैं करता था, जो मेरे एक्सपीरियंसेस थे, उनको जब मैं आज देखता हूँ तो I felt my self कि यार उस समय मैं कितना अलग सोचता था, मेरी थिंकिंग किस तरीके की थी, मेरा एटीट्यूड कैसा था, मैं किस नज़रिए से चीज़ों को देखता था। बट आज मैं डिफरेंट हूँ। मैं उस टाइम पर काफ़ी इंट्रोवर्ट हुआ करता था, मुझे बहुत डर लगता था, हेजिटेशन होता था, लोगों के बीच में पब्लिकली जाने में डर लगता था। वही चीज़ें जब मैं आज कंपेयर करता हूँ, देखता हूँ, तो मुझे बड़ा अजीब लगता है। So what I am telling you all कि आप लोग Diary Writing करिए, इससे बहुत फायदा होगा। तो आपको DDT pattern को फॉलो करना है और ये आपको लेफ्ट साइड पर लिखना है। मतलब आपको सबसे ऊपर यहाँ पर डेट मेंशन करनी है। आप चाहे तो इस तरीके से डेट लिख सकते हैं, ठीक है। और ऐसे अगर आप डेट नहीं भी लिखना चाहें तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आप डायरेक्ट, जैसे आज की डेट अगर हम बात करें तो आज की डेट है 22 अगस्त 2020, राइट। अगर 23 है आज तो आप 23 कर दीजिए, ठीक है। 23 अगस्त 2020 ये आज आपकी डेट आपने मेंशन कर दी। उसके बाद आज का दिन क्या है, संडे, तो आप लिख देंगे संडे, राइट। अब टाइम याद रखिएगा, diary हम लोग कब लिखते हैं, सुबह से नहीं लिखते हैं, ठीक है। आज दिन भर जो जो आपके साथ 23 को हुआ है वो सारी चीजें आप रात में लिखेंगे। अगर आपने एक मूवी देखी हो तो I just forget the name of Aamir Khan की मूवी है गजनी, यस। उस मूवी में आपने देखा था कि एक diary जो है उसमें आमिर खान जितने भी उसके साथ साथ चीजें होती हैं वो सारी चीजों को लिख कर रखता है, राइट। तो what I am telling you all कि आप लोग जो है जो जो चीजें आपके साथ हुई है तो वो कब लिखता है Diary Writing में, वो चीजें कब लिखता है, वो जब शाम हो जाती है। तो दिन भर जो जो चीजें हुई है हमारे साथ उसको हम लोगों को शाम में लिखना होता है। तो टाइमिंग जो आपका आएगा ना वो शाम का आएगा। तो आप लोग जैसे मान लो 10 o'clock को लिख रहे हैं शाम में, तो आप लिख देंगे 10 PM। ये आपने तीनों चीजें मेंशन कर दी, 23 अगस्त 2020 संडे एंड 10 PM। आपको ये मेंशन करने की जरूरत नहीं कि डेट, डे और टाइम, राइट। ये अंडरस्टूड होता है कि ये इस तरीके से। और याद रखिए आपको यहीं पर लिखना है। कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, पेज के इस साइड लिखते हैं, उस साइड नहीं लिखना है अपने को, इस साइड लिखना है, क्योंकि अभी जो लेटेस्ट पैटर्न राइटिंग का चल रहा है उसमें सारी चीजें हम लोग लेफ्ट साइड में ही लिखते हैं। Got it. अब इतना लिखने के बाद में देखो, अगर आपको ये क्वेश्चन एग्जाम में Daily Diary writing का आया है तो आपको यहां पर फिर एक हेडिंग भी डाल देनी है। जैसे आपने कोई हिस्टोरिकल प्लेस को विजिट किया तो आप लिख देंगे visit of historical place, right, visit of a historical place. मान लीजिए आप किसी अपने नए फ्रेंड से मिले काफी समय बाद, तो meet a new friend after a long time, meet a best friend after a long time. एक लंबे समय के बाद एक मित्र से मिले हैं आप, तो यहां पर आपका हेडिंग आ जाएगा इतने स्पेस में, meet a friend after a long time, इस तरीके से। और उसके बाद फिर यहां से आप लिखना स्टार्ट करेंगे।
Got it. अब लिखना कैसे, देखो मैं आपको बताता हूं। जैसे मान लो आज की हम लोग बात करें, आज संडे है, ठीक है, तो आप सुबह लेट उठे क्योंकि संडे को आप लेट उठते हैं, तो आप सबसे पहले लिखेंगे आज का दिन मेरा बहुत अच्छा था। तो आपका दिन के शुरुआत जैसी वो आपको लिखना है। तो टुडे आप ये बोलेंगे it was the best day today, या आप इस तरीके से लिख सकते हैं भैया कि today was the best day, right. Today, अब दो बार टुडे आ गया आपका, तो आप इसको डायरेक्ट ऐसा लिख देंगे I woke up late in the morning. ये देखिए वोक अप, आपने वो आपकी कौन सी फॉर्म अप्लाई करी है, V2, wake up की सेकंड फॉर्म है ना। I woke up late in the morning because on every Sunday I wake up late. Okay, मैं आज लेट उठा क्योंकि मैं हर संडे को, because on every Sunday I wake up late. अब ये वेक अप लेट जो है आपका प्रेजेंट सिंपल टेंस में जा रहा है क्योंकि हर संडे आप लेट उठते हैं, that is why. So today I woke up late in the morning because on every Sunday I wake up late. I helped my father in his work. मैंने अपने पापा की जो है घर के काम में मदद की। I read today's newspaper with my father by having a cup of tea in the morning. समझिएगा सेंटेंस को। So I read today's newspaper, मैंने आज का न्यूज़पेपर पढ़ा विथ my father, मेरे पापा के साथ में, by having a cup of tea in the morning, सुबह चाय लेते हुए, चाय पीते हुए मैंने अपने पापा के साथ में न्यूज़पेपर पढ़ा, right. We both discussed on current political issues, right. हम लोगों ने जो है करंट पॉलिटिकल इश्यूज पर डिस्कस किया, राइट। हम लोग कौन, वी। याद रखिएगा आप लोग Diary Writing में दो चीजें बिल्कुल याद रखें कि आपको फर्स्ट पर्सन लगाना होता है, ठीक है। फर्स्ट पर्सन में आपका आता है आई और दूसरा होता है वी।
क्योंकि diary writing किसकी होती है भैया? सेल्फ, खुद के व्यक्ति की होती है। व्यक्ति अपने आप को उसमें जो है रिप्रेजेंट करता है, जो जो चीज़ें उसने करी हैं वो उस तरीके से। देखिए, चाहते ना कि आपके diary writing आपको एक मेमोरेबल कंटेंट दे, ऐसा कंटेंट कि अगर आप उसको 2 साल या 3 साल बाद पढ़ रहे हो तो उसके अंदर जो भी चीज़ें रियली आपने करी है या जो भी आपके साथ कुछ अच्छा हुआ, जैसे मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊं कि आज मेरे साथ क्या अच्छा हुआ वो इसमें मैं मेंशन करूंगा। तो इस तरीके से जो है आप उसमें प्रैक्टिकली चीज़ें लिखेंगे तो बहुत ज़्यादा बेस्ट रहेगा। Today I went one of my uncle's home, या एस लगेगा इस तरीके से। I went in noon with my sister, right. अब देखो ये जो आप गए आप अपनी सिस्टर के साथ में अपने अंकल के घर में, तो कब गए आप भैया? नून में गए, तो ये आपने मेंशन कर दिया। With my sister we enjoyed there with. अब देखो यहां पर आपने वी लिखा है तो इसका पॉजिटिव बनेगा और our cousins, right. वहां हमने हमारे कजिन्स के साथ में एंजॉय किया। We stands for I and my sister, okay. I और my sister जो है दो लोग हो गए, इसलिए हमने यहां पर प्रोनाउन आपका वी बना कि we enjoyed there with our cousins. One of my cousin, one of my cousins, मेरे कजिन में से एक, Rohan, he lives in Delhi, also was there, ठीक है। एक जो कजिन मेरा रोहन जो कि कहां था, he lives in Delhi, जो दिल्ली में रहता है, राइट, ऑल्सो वाज there, वो भी वहां पर था। तो ये सेंटेंस देखो मैंने किसमें 2-3 सेंटेंसेस को जोड़ा है। तो one of my cousin Rohan, मेरा एक कजिन जिसका नाम क्या है, मेरे कजिन में से एक जिसका नाम क्या है Rohan, he lives in Delhi, जो कहां रहता है दिल्ली में, ऑल्सो वाज there, वो भी वहां था। He is such a funny boy who always cuts jokes, right. वो एक, अब देखो यहां मैंने प्रेजेंट में आ गया क्योंकि मैं वो अभी भी है, ऐसा थोड़ी बोलूंगा he was such a funny boy, अभी भी वो फनी है, that's why मैं इसको प्रेजेंट में लिखा मैंने कि he is such a funny boy who always cuts jokes, right. In the evening We went to a park for enjoyment. और शाम में हम लोग जो है सभी कजिन्स जो है कहाँ गए, पार्क में एंजॉयमेंट के लिए, मस्ती करने के लिए। We enjoyed there much, वहाँ हमने बहुत सारी मस्ती की। We took selfie there, वहाँ हमने सेल्फी ली। We took juice there, वहाँ हमने जूस लिया, right. We took coffee there, वहाँ हमने कॉफी ली। जो जो किया, whatever we did, you have to write it down. जो कुछ भी हमने इस तरीके से किया है वो सारी चीजें हमको इसमें लिख देनी है। अब स्टूडेंट्स ये तो एक प्रकार से मैंने अपने बारे में बताया कि 23 को अगस्त को क्या क्या हुआ, वो सारी चीजें मैंने आपको बता दी। अब आप लोग जो है जब इसको अपने शब्दों में लिखेंगे, राइट, तो आप किस तरीके से लिखेंगे और उसमें कहां पर क्या चीजें आपको मेंशन करनी है वो विशेष ध्यान देना है। और मैंने आपको फिर भी कहा, शुरू में भी कहा था कि सिंपल पास्ट टेंस का यूज करके आपको बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से अपनी रूटीन को लिखना है। अब इस वीडियो को देखने के बाद में आपको क्या करना है, सिंपल पास्ट टेंस सिंपली जो आपको अच्छे से आता है, सब्जेक्ट V2 plus object, इसको दिमाग में रख लेना है अच्छे से। और सब्जेक्ट V2 plus object को माइंड में रखते हुए आपको जो है पूरे सेंटेंसेस को सिस्टमेटिक तरीके से बनाना है। मेरा मानना है कि अगर आप इन रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, सारी चीजों को दिमाग में अच्छे से रख रहे हैं, तो आपके लिए Diary Writing करना कोई बड़ी डील नहीं है। ये उतना ही ईजी है जितना ईजी हलवा खाना होता है, राइट। जिस तरीके से हम हलवा फटाफट खा लेते हैं, उसी तरीके से मेरा मानना है Diary Writing सबसे ईजी जॉब है, क्योंकि इसमें कोई रूल फॉलो नहीं करना है। आपको अपने लेफ्ट साइड पर पेज के डेट, डे और टाइम मेंशन करना है और बिल्कुल लिखना स्टार्ट कर देना है। बिगिनिंग आप जिस तरीके से भी करना चाहो, अगर बहुत अच्छा दिन है तो बेस्ट लिख दीजिए, स्वीटेस्ट लिख दीजिए, और भी जो मेमोरेबल डे लिखना चाहे तो it was a memorable day of my life, इस तरीके से जो भी लिखना चाहें आप। कहीं आप विजिट करने के लिए गए और उस पर्टिकुलर डेट को आप मेंशन करना चाहते हैं तो वो यहाँ पर आप मेंशन कर दीजिए। मतलब बिगिनिंग में आपको ये सब चीजें लिखनी कि वो डे आपका कैसा रहा, और उसके बाद जो जो चीजें हैं सुबह से शाम तक की वो सारी उसमें आप मेंशन कर दीजिए, राइट। तो Diary Writing करना सबसे इजी जॉब है, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, बट दिमाग में एक चीज याद रखना है कि आपको कब प्रेजेंट टेंस लगाना, कब पास्ट लगाना है। जैसे देखिए मैंने आपके इसमें एक जगह प्रेजेंट टेंस लगाया तो अगला सेंटेंस जो है, मैंने पहला सेंटेंस पास्ट का लगाया तो उसके बाद वाला सेंटेंस प्रेजेंट का भी लगाया, क्योंकि आप क्या बोल रहे हो कि I woke up late in the morning because on every Sunday I wake up late. तो ये जो सेंटेंस है ऑन एवरी संडे वाला, ये आपका प्रेजेंट सिंपल में गया है, क्योंकि मैं हर संडे को क्या करता हूं भैया, जो हूं लेट जो है वो उठता हूं, that is why. I helped my father in his work, right, मैंने अपने पापा के काम में उनकी मदद की। I read today's newspaper with my father, मैंने अपने पापा के साथ में चाय पीते हुए न्यूज़पेपर जो है पढ़ा। We both discussed on current political issues, हमने करंट पॉलिटिकल इश्यूज पर डिस्कस किया। Today I went one of my uncle's home, मैं अपने एक जो अंकल हैं उनके घर पर गया। I went In noon, मैं दोपहर में गया, with my sister, अपनी सिस्टर के साथ। We enjoyed there with our cousins, हमने वहां अपने कजिन्स के साथ में एंजॉय किया। One of my cousins Rohan, he lives in Delhi. मैं ऐसा भी बोल सकता हूं, one of my cousins Rohan who lives in Delhi was also there, वो भी वहां था। And he is such a funny boy who always cuts joke, और वो ऐसा लड़का है कि वो बहुत सारे जोक्स करता है। तो ये देखो, ये सेंटेंस किस में गया आपका, प्रेजेंट में गया, क्योंकि वो अभी भी है, that is why. And in the evening we went to park, we enjoyed there, we came in night, okay, then we took dinner, right. And that day I stayed, that day I return at 12 o'clock in night, okay, and I just came in night today. जैसे आप 10 बजे रात को लिख रहे हैं आज ही, और आज ही आप रिटर्न हुए, तो I just came at 9:30 o'clock, मैं अभी जस्ट 9 बजे 9:30 को जो है अपने अंकल के घर से आया। तो इस तरीके से आप उसके कंसेप्ट को समझ गए तो Diary Writing करना आपके लिए बहुत ज़्यादा इजी जॉब हो जाएगा, टफ नहीं है स्टूडेंट्स, अगर कंसेप्ट को लेकर चलेंगे तो बहुत ज़्यादा ईजी है। ये हमारा डायरी राइट, ये जो हमारा राइटिंग स्किल पर बेस्ड थर्ड वीडियो था, इस पर बेस्ड दो वीडियो मैंने और बना चुका हूं और उनके डिस्क्रिप्शन में link भी दी हुई है। अगर राइटिंग स्किल को इंप्रूव करना तो बिल्कुल ज़्यादा से ज़्यादा लिखिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने अंदर इंप्रूवमेंट लाइए। उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट्स वीडियो अच्छा लगा, इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें।